ब्रोट तो यू बाई 5pesa.com, investing made easy and rewarding, download the app now. कमपनी के सभी कर्मचारियों को लेकर एक फैसला लिया है। दरसल सोशल मीडिया पर टेसला से जुड़ा एक मेल लीक हुआ है। इसमें कोरोना की वज़ा से शुरू हुए work from home को खत्म करने का एलान किया गया है। मेल में कहा गया है कि कर्मचारी को कम से कम 40 घंटे हर हफ्ते आफिस में आकर काम करना होगा। यानि टेसला कमपनी में यदि 5 दिन काम होता है और बाकी 2 दिन छुटी होती है तो ऐसे में 5 दिन के हिसाब से रोज के करीब 8 घंटे काम आफिस में करना होगा। लीक हुई स्क्रीन शॉर्ट को लेकर दावा किया गया है कि या मेल आलन मस् वही मेल में भी उनका नाम लिखा है। स्क्रीन शॉर्ट को देखे तो मेल में आलन मस् ने टेसला के कर्मचारियों को चेतावनी दी है कि या तो वे ओफिस में आकर काम करें और अगर किसी कर्मचारी को कमपनी की नीती नहीं पसंद है तो वा टेसला छोड़ दे। और में लिखा है कि कर्मचारी को टेसला के में आफिस में आना होगा। अगर कोई कर्मचारी दूर सित ब्रांच में आ जाकर काम करेगा तो उससे काम नहीं चलेगा। मतलब ये कि में आफिस ही आना पड़ेगा। हाला कि यह साफ नहीं है कि यह मेल क्या सच में आलन मस्ट की तरफ से किया गया है वहीं कमपनी की तरफ से भी इस पर कोई सफाई नहीं दी गई है मेल में आलन मस्ट ने कहा कि टेसला वहाँ निर्मित करती है और यह काम फोन पर नहीं हो सकता है इसके लिए कर्मचारियों की मौजूदगी जरूरी है साथी मस ने रिमोट वर्क कराने वाली आने कमपनियों पर तंज करते हुए कहा कि आने कमपनिया कर्मचारियों को यह सुविधा दे रही है लेकिन इन कमपनियों ने कब अपना नया प्रोड़क्ट लॉंच किया था टेसला इस दुनिया की सबसे एक्साइटिंग और मीनिंगफूल प्रोड़क्स बनाता आया है और बनाता रहेगा जो केवल पोन करने से नहीं होगा उन्होंने कहा कि टेसला में सभी कर्मचारियों को कम से कम 40 घंटे ओफिस में बिताना जरूरी है अगर कोई ओफिस नहीं आएगा तो ऐसा माना जाएगा कि उसने इस्तिफा दे दिया है मस्क ने खुद का उधारन देते वे कहा कि कर्मचारी जितने सीनियर हो उनकी प्रेजन्स उतनी ही जरूरी होती है इसी वज़ा से मैं फैक्टरी में इतनी अधिक देव तक रहता हूँ ताकि मुझे सब लोग अपने साथ काम करता पाए अगर मैंने ऐसा नहीं किया होता तो टेसला बहुत पहले दिवालिया हो जाती वहें एक शक्स ने मस्क को टैर कर मेल से जुड़ा सवाल भी किया इस पर मस्क ने कहा कि उनको कहीं और काम करने का दिखावा करना चाहिए बता दे टेसला कंपनी इन दिनों दुनिया भर में सुर्ख्या बटो रही है मस्क भारत में भी इसका प्रांट लगाना चाहते हैं लेकिन अभी कई दिखते हैं पिशले ही हफ्ते मस्क ने कहा था कि टेसला उस जगब पर अपना कोई मानुफाक्टरिंग प्रांट नहीं लगाएगी जहां उसे पहले कार को बेशने और सर्विस देनी की अनुमती नहीं मिले मस्क लंबे समय से भारत में टेसला की कार को बेशने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन इसके लिए वह सरकार से आयाच शुल्क में छूट जाते हैं भारत सरकार टेसला को कई मंचों से साफ कर चुकी है क्योंने अगर इंडिया में अपनी कार बेशनी है तो उसका उत्पादन यहीं करना होगा चीन में बनी कार यहां नहीं बिकेगी आयाच शुल्क में छूट की जगा सरकार उन्हें PLI स्कीम यानि प्रोडक्शन लिंग्ड इंसेंटिव स्कीम का फायदा उठाने के लिए भी कह चुकी है अगर आपको हमारे इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेर जरू करे साथी हमारे चानल बिस्तक को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद उन्यवाद